Hello everyone, welcome to my YouTube channel Rashi's Ras. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ lahsun ki chatni. अब थोड़ी सी ठंड भी आ गई है तो उसमें ये lahsun ki chatni काफ़ी अच्छी रहती है। तो आइए देखते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। तो यहाँ पर लिया है मैंने लहसुन, ये 15 से 20 कलियाँ हैं जिसे मैंने छिलके उतार लिए हैं और छिलके उतार के इस तरह से छील लिया है। ये लिए मैंने एक बड़ी चम्मच देगी मिर्च और ये है 2 बड़ी चम्मच लाल मिर्च। ये घर की पिसी हुई हैं। अगर आपके पास घर की पिसी हुई लाल मिर्च नहीं है तो आप इसकी जगह साबुत लाल मिर्च लें। और ये लिया है धनिया पाउडर, ये भी 1 बड़ी चम्मच है। और इसमें है कुछ जीरा, कुछ थोड़ी सी सौंफ, राई और मेथी। ये तो मेरा पूरा मिक्स पैकेट था तो ये सब चीज़ मिक्स आई थी। अगर आपके पास नहीं है तो आप थोड़ी थोड़ी सारी चीज़ें मिला सकती हैं। और ये लिया है मैंने गुड़, ये है 1 चम्मच के करीब। तो यहाँ सबसे पहले मैंने यहाँ 2 चम्मच ऑयल ले लिया है जिसे मैंने इस तरह से गर्म कर लिया है। अब सबसे पहले हमें इसमें ये राई, सौंफ और ये चीज़ें डालनी है। जीरा, इसमें 4 चीज़ें हैं, जीरा, राई और मेथी दाना और सौंफ। अब ये लहसुन की कलियाँ भी आप इसमें डाल दीजिए और इसे थोड़ा सा हल्का सा भून लीजिए। बस कलर चेंज करना है हमें। तो थोड़ा कलर चेंज होने के बाद जब ठंडा हो जाए तो आप इस तरह से मिक्सी का जार ले लें और इसमें ये धनिया पाउडर भी डाल लें, क्योंकि मेरा जो धनिया है वो थोड़ा सा मोटा पिसा हुआ है इसलिए मैंने डाल लिया। अगर आपके पास महीन पाउडर है तो कोई ज़रूरी नहीं है, केवल आप अपने लहसुन का ही पेस्ट बना लें। तो इस तरह से आपको पेस्ट तैयार कर लेना है मिक्सी में पीस के। ये इस तरह से होना चाहिए आपका पेस्ट। अब यहाँ पे मैंने एक बड़ा चमचा तेल गरम किया है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा लेंगे तो वो ज़्यादा दिन तक चटनी चलेगी, तो इसलिए यहाँ आप थोड़ा सा तेल ज़्यादा लें। मैंने यहाँ बड़ा चमचा तेल लिया है। और आप इसमें ये जो लहसुन का पेस्ट था उसे डाल दें और इसे थोड़ी देर के लिए भून लें। ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि हमने पहले से ही लहसुन को भून चुके थे, तो इसलिए इसकी जो स्मेल है वो पहले ही निकल चुकी है। बस आपको 2 से 3 मिनट तक ही इसको भूनना है। अब आप इसमें ये लाल मिर्ची डाल दीजिए और ये देगी मिर्च, दोनों मिर्च डाल के, और ये जो पानी, थोड़ा सा पानी, ये मैंने उसी बाउल में ले लिया है जिसमें मैंने ये लहसुन का पेस्ट रखा था, तो मैंने वही कटोरी में से पानी ले लिया। यहाँ मैंने थोड़ा सा पानी और ले लिया है। इस तरह से आपका आधा कटोरी पानी आपको लेना है। अब आप इसे चला लीजिए और जब तक आपका तेल सेपरेट होता है, तो यहाँ मेरा तेल सेपरेट होना शुरू हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो इस स्टेज पे डाल दीजिए आप नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। वैसे मैंने यहाँ 2 छोटे चम्मच के करीब नमक डाला है। अब आप यहाँ देख सकते हैं मेरा जो लहसुन का पेस्ट है वो अच्छे से भून चुका है। जैसे हम सब्जी का मसाला भूनते हैं सेम हमें वैसे ही इस चटनी को भी भूनना है। अब यहाँ देख सकते हैं हमारा तेल कितने इससे अच्छे से सेपरेट हो चुका है। तो बस अब हमें इस यहाँ पर डालना है ये गुड़। आप इसकी जगह चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अब ठंड है तो गुड़ से अच्छी कोई चीज़ हो ही नहीं सकती, तो यहाँ आप गुड़ का ही यूज़ करें।
आप इस तरह से दबा दीजिए और बस यहाँ हमें 1 से 2 मिनट ही करना है, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि गुड़ को डालने के बाद हमें ज़्यादा मसाला नहीं भूनना है। बस अब यहाँ पर मैंने अपनी गैस बंद कर दी है और आप ये देख सकते हैं तेल अच्छे से लहसुन अच्छे से भुन भी गया है। जैसे हमारा सब्जी के लिए मसाला तैयार करते हैं सेम हमें वही करना है। और चीज़ें भी हमें जो मैंने डाली हैं सिर्फ इतनी डालनी है, इससे ज़्यादा नहीं डालनी। अब आप इसे हल्का सा ठंडा कर लें। मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास घर की पिसी हुई लाल मिर्ची नहीं है तो आप इस तरह से साबुत लाल मिर्ची ले सकते हैं। और अगर आप तीखा खाते हैं तो आप इनके बीज ना निकालें। अगर आप थोड़ा तीखा कम खाते हैं तो आप इन लाल मिर्चों के बीज भी निकाल सकते हैं। और इसे थोड़े से गुनगुने पानी में 5 से 10 मिनट के लिए भिगो दें और फिर लहसुन के साथ सौटे करके और मिक्सी में लहसुन और इसको पीस लें। लेकिन मेरी वो घर की पिसी हुई मिर्चें थी, इसलिए मैंने पिसी हुई मिर्चों का यूज़ किया है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि चटनी कितनी अच्छी बनके तैयार हुई है। जितनी ये दिखने में अच्छी लग रही है गाइस, उतनी ही ये खाने में टेस्टी है। और जाड़ों में तो आप इसे बना के रख सकते हैं, ये हफ्ता 10 दिन इसका कुछ भी नहीं बिगड़ता है। आप इसे एक बार बनाइए, आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं। आप लहसुन ज़्यादा लें उसके अकॉर्डिंग ही आप सारी चीज़ों की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं, लेकिन तीखा आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं कि आप कितना तीखा खाते हैं और कितना नहीं खाते हैं।
तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए।